अब क्या होता है कैसे क्यों करते हैं और क्यों करने चाहें तब से इंपोर्टन है यह जा कि क्योंकि सिगनेचर्स आप पैन उठाए आपने कर दी है आठील के हमने सीखा था उस पैटन के आपने कर दी लेकिन क्या आपको पता है यही सिगनेचर्स आपके लाइफ में आपके सक्षस का कारण होते हैं चाहे वो रिलेशिंशिप हो करियर हो जाहे आपके फाइनेंसिस हो आपकी परसेनल ग्रोथ को आपका बिंजनेस और कुछ भी हो हर जगे आपका जो हैंड राइटिंग पैटन होता है वह काम आता है और वह रिप्रेजेंट करता है और एक और मजी की बात आपको बढ़ता तो अगर आप अपने इस हैंड राइटिंग के पैटन को थोड़ा चेंज कर लेते तो आपका सबकॉंशुस का पैटन भी चेंज हो जाता है और आपकी लाइफ भी उसी तरह से चेंज होने लगते है तो चलिए आप किस तरह से यह होता है यह बता बताते हैं है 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 हुआ है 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 तो करता तक्या है सबसे पहले आपकी बताता है यह आपके आपके एक्जिस्टन्स का बेसिक हैं आपकी पर जो आपकी अंतर जो आत्मा अंतर मन होता है वहाँ पर जो चीज़ें चोड है उसका यह आइना होता है आप किस सरे से सोचते हो किस सरे से अपनी लाइट को जीते हो वो सब signature और handwriting बता है आपकी growth किस aspect में अच्छी है और किस पॉइंट पर आप लैप कर रहे हो यह सब आपको इसमें पता चलते हैं जैसे health है आपकी relationships से आपकी self-esteem है या कैसे लोग आपको इंटरप्रेट करते हैं वो सब आपको इसमें अब सबसे पहले तो आप यह सीखें कितना पुराना है यह existence कैसे हैं पहले आम लोग सोचते थे न किस टोनेज होती थी वहां पर भी जो केव की वाल होती थी उसके पर भी कुछ पिक्चर या कुछ लिखावत होती थी जो अलग बाते हम समझने में बहुत टाइम लगाया है यह सब जो चीजे हैं यह स्टोनेज से चली आ रही है यह कहें इसको कि बहुत पुरानी है जो केव मैंस होते थे वह भी एक तरह का इंप्रेंट करते थे या पेंटिंग बनाथे थे वह उनके ही प्रोसेस को दर्शाता था राइट फिर धीरे शीए जैसे हम कहते थे ना कि पहले के जमाने में क्या होता था सी होती ठीज जो राजा महराजा होते थे उस टैंटिए अगर हम एज़िस को देखें तो कुछ फर इस तरह के आपने ठपे देखे होंगे टेपर के उपर उसके बाद धीरे-धीरे आया थम इंप्रेंट तो थम इंप्रेंट भी आपका सिगनेचर होता है जिनको पढ़ना लिखना नहीं आता वो थम इंप्रेंट से काम करते हैं और यही हमारी आइडेंटिफिकेशन होती है आ यह कहीं पर आप से थम इंप्रेंट लिया जाते हैं क्योंकि यह आपका एक्ट्व आइडेंटिफिकरेशन है आप कौन हो रई ऐडेंटि पर इसल्फ नहीं इनिजनीट चाहीए है जिससे उनिकेट्स T कि अब आपको हम बताते हैं कि इसमें क्या-क्या चीजें आप निकाल के दे सकते हो और किस टाइट का नाम आपका है, उस हिसाब से आपकी सिगनेचर्स हो जोगे हैं. आप लोग मुझे बताइए, कितने लोगों को यह चीज है कि भाई मैं इतना सब कुछ करता हूँ या करती हूँ, लेकिन फिर भी मुझे रिटोग्नीशन नहीं विच्टाइए. कितने लोग ऐसे हैं कि ऐसे उनको जाना जाता है, कहते हैं कि फादर के नेम से जाना जाता है, यह तो उस फैमिली को बिलॉंग करता है, इस टाइप से ना जाना जाता है. आप में से कितने लोग इस चीज़ से एसोसियेट कर पा रहे हैं? यह फला फला की बेटी है यह फला फला का बेटा है, यह इस फैमिली को इस खांदान को बिलॉंग करता है, यह इस गाओं को बिलॉंग करता है. तो वो कैसे पहचाना जाता है, वो समझें. अब हम एक-एक सिगनेचर को थोड़ा सा एनिलाइज करें. तो पहले आप ट्रेट समझ लीजिए. होता है, कभी-कभी होता है. आप में से मुझे एक चीज़ बताएं, आप में से कौल है जो अपने नाम का सिर्फ और सिर्फ इन नाम का इनिशियल, जैसे पर एक्जामपल सबसे पहले सूरज ओस्वाल जी है, तो वो लिखेंगे S. ओस्वाल, ऐसा, इस तरह से. कौन-कौन लिखता है? चंद्रिकर जी आप लिखते हैं. और, ठीक है. ऐसे जो परस्नेल्टी होती है, उनको लोग दूसरे नामों से जाद identify करते हैं, उनके surname से जादा identify करते हैं. क्योंकि आपने क्या किया, यहां समझने की कोशिश कीजिए. यह मैं आपको बता रही हूं ताकि आप signatures को समझ पाए किस तरह से आपको करना है. ओके? आप signature कर रहे हो, अपना सिर्फ initial लिख रहे हो, और surname पूरा लिख रहे हो. नेम का तो वो क्या है? सर्णेम क्या होता है? आपका family name होता है. है ना? साउथ में अगर आप जाओगे तो वो region का नाम भी अपने सर्णेम की ज़ए लिखते हैं. नाम के साथ अपना family सर्णेम लिखेंगे, region का सर्णेम लिखेंगे, ताकि उनकी recognition वहां से हो. कुछ जो है, अपने spouse का नाम लिखते हैं, सर्णेम की जगी पर. कुछ है, जो अपने father का नाम लिखते हैं बस, अपने नाम के साथ. राइट? ऐसा करते हैं ना सब? तो इसका मतलत क्या है कि आप जिसका पूरा नाम लिख रहे हो, उसको अपने आप से ज़्यादा importance दे रहे हैं. आप लोग इसलिए अब लिखना चाहें, तो आप लिख सकते हैं. अगर आपका नाम का initial है, प्लस आपका सर्णेम पूल है, तो इसका मतलब आपको identity crisis है. identity क्या कहा था हमने? signature मतलब आप अपनी खुद की identity बताते हो. लेकिन आप अपना नाम नहीं लिख रहे हो. आप अपना नाम नहीं लिख रहे हो. आप family का नाम या जो दूसरा आपके उपर हावी है, उसका नाम लिख रहे हो. Got it? तो यहाँ पर हम इसको बोलते हैं, identity crisis. Great? Something different to understand? तो इसका trade क्या होना चाहिए? आप अपना पूरा नाम लिख रहे हो. Simple? इसके और भी कारण होते हैं, अगर जब आपके लिखते हो, तो इसके और भी interpretations होते हैं. But मैं यहाँ पर आपको एक एक दो-दो ही बताऊंगी. हर एक का 5-6 हम कवर करेंगे यहाँ पर आज. ठीक है? हर एक का interpretation मैं आपको बताऊंगे. पर आपको एक करेंगे यहाँ पर आपको एक करेंगे.